Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं neat roots. और आज के सेशन में हम Kali Linux को अपने VirtualBox में इंस्टॉल करना सीखने वाले हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले काली इमेज फाइल को डाउनलोड करने वाले हैं। तो हम चले जाते हैं सिंपली अपने गूगल पर और यहाँ पर हम सर्च करने वाले हैं Kali Linux या फिर काली डॉट ओ आर जी। उसके बाद आप डाउनलोड गेट काली पर क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ पर काली के सभी इमेजेस आ जाएंगे। तो हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। उसके बाद आपको देखना है अपने सिस्टम के अनुसार डाउनलोड करना है अपनी इमेज फाइल को। तो अगर आपका सिस्टम 64 बिट सपोर्ट करता है तो आपको 64 बिट से इंस्टॉलर को डाउनलोड करना है, या फिर अगर आपका सिस्टम 32 बिट को सपोर्ट करता है तो आपको 32 बिट का इंस्टॉलर डाउनलोड करना है, या फिर अगर आप एप्पल सिलिकॉन यूज करते हैं ए आर एम सिक्सटी फोर तो आपको उसी अनुसार अपने इंस्टॉलर को डाउनलोड करना है। तो जैसे कि मेरा 64 बिट है तो मैं इस पर क्लिक करता हूं। उसके बाद हमारे पास इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि हमारे पास ये Kali Linux ब्लू है। उसके बाद हमारे पास Kali Linux का एक न्यू इमेज है जो कि काली पर्पल है और ये दिखने में भी बहुत अच्छा है और इंस्टॉल करने के बाद इसका इमेज फाइल भी बहुत अच्छा दिखता है। तो मैंने काली पर्पल को ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो आज मैं आपको काली ब्लू को इंस्टॉल करना सिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड हो जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है और इसमें बहुत सारे एरर आते हैं डाउनलोड करने के टाइम। तो जैसे कि आप डाउनलोड कर रहे हैं तो वो डाउनलोड कभी कभार पॉज हो जाता है, तो वहाँ पर आपको कोई अपना सर नहीं पटकना है कि डाउनलोड नहीं हो रहा है या फिर कोई दिक्कत आ रही है। तो आपको सिंपली वहाँ पर रिज्यूम पर क्लिक कर देना है ताकि वो फिर से जहाँ से रुका है वहीं से कंटिन्यू हो जाए डाउनलोड होना। बहुत सारे लोग होते हैं जो कि उसको कट करके फिर से डाउनलोड करने का ट्राई करते हैं, बट वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो आपके पास इस एरर का सोल्यूशन है कि आपको सिंपली रिज्यूम पर क्लिक करना है और उसको डाउनलोड कर देना है। तो अब हम मूव करते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर पर। सो गाइस, ये रहा हमारा Kali Linux का इमेज फाइल और इसको अब हम अपने VirtualBox में इंस्टॉल करने वाले हैं। तो हम मूव करते हैं अपने VirtualBox में। तो यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी काली पर्पल इंस्टॉल्ड है और अब हम इसमें काली ब्लू को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर न्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने न्यू ओएस का नाम देना है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Kali Linux और उसके बाद हम यहाँ पर आईएसओ इमेज को यहाँ पर डाल देते हैं। तो इसके लिए हम इसको ओपन करते हैं और अपने फोल्डर में जाते हैं, नीट रूट्स में जाते हैं और यहाँ पर है हमारा आईओएस इमेज फाइल। उसके बाद हम इसको ओपन कर देते हैं। तो ये रहा हमारा आईएसओ इमेज फाइल। उसके बाद ये सारा का सारा डिफॉल्ट होता है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद ये आप बेस मेमोरी का 2040 एमबी यूज करेगा, मतलब लगभग टू जीबी यूज करेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और फिर ये डिफॉल्ट में आपका 25 जीबी यूज करता है, तो आपको यहाँ पर भी कुछ नहीं करना है। आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं बट आप इसको डिक्रीज नहीं कर सकते हैं। आप इसको अगर डिक्रीज करेंगे तो आपका काली उतना अच्छा से नहीं चलेगा या फिर लैग करेगा, तो आपको इस चीज़ को समझना है और यहाँ पर नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फिनिश पर क्लिक कर देना है और अब ये हमारे VirtualBox में आ चुका है और अब इसको हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइज ये स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद हम इसको ग्राफिकल इंस्टॉल करने वाले हैं, तो आपको इन सारे ऑप्शंस को अवॉइड करके ग्राफिकल इंस्टॉल पर जो डिफ़ॉल्ट है उसी पर इंटर कर देना है। उसके बाद देखेंगे आपका माउस यहाँ पर अच्छे से वर्क नहीं करता है, मतलब हिडन हो जाता है, तो आपको उससे कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो राइट साइड में कंट्रोल बटन है उस पर क्लिक करके आप अपने कर्सर को फिर से ला सकते हैं। और अब यहाँ पर हम अपने लैंग्वेज को चूज कर लेते हैं, तो मैं इसको सिंपली इंग्लिश पर ही डिफ़ॉल्ट ही रखूँगा। कंटिन्यू करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना लोकेशन चूज करना होता है, तो मैं इसको यूनाइटेड स्टेट ही रखने वाला हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने कीबोर्ड को चूज करना है, तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही अमेरिकन इंग्लिश रखने वाला हूँ। कंटिन्यू करते हैं और ये स्कैन होना स्टार्ट हो चुका है। सो गाइस यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको जैसे काली लिखा है उसको काली छोड़ देना है। उसके बाद कंटिन्यू करना है। डोमेन नेम हम यहाँ पर कुछ नहीं लिखने वाले हैं, इसको स्किप करके कंटिन्यू करने वाले हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना नेम लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ neat roots, neat roots के बाद कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पर हमारा यूजर नेम जो है वो नीट लिख कर आ जाता है, या फिर आप इसको कट करके आप अपने हिसाब से अपना यूजर नेम रख सकते हैं। इसके बाद हम कंटिन्यू करते हैं। उसके बाद हमको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा और ये पासवर्ड आपको हमेशा रिमेंबर होना चाहिए, क्योंकि आप जितनी बार अपने Kali Linux को ओपन करेंगे उतनी बार आपको ये पासवर्ड की ज़रूरत होगी। तो मैं इसमें पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ और यहाँ पर मैं डिफ़ॉल्ट ईस्टर्न ही रख देता हूँ। कंटिन्यू। उसके बाद आपको यहाँ पर सेकंड नंबर का चूज करना है, guided use entire disk and setup L V M. उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। उसके बाद इसको कंटिन्यू करते हैं। उसके बाद इसको भी जो फर्स्ट नंबर में आता है न्यू यूजर्स के लिए यही रिकमेंडेड होता है, इसलिए इसको भी कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद इसको आपको यस पर क्लिक करना है, यस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद कंटिन्यू करते हैं और फिर यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट दिखा देगा आपका इतना जीबी मेमोरी यूज होने वाला है। उसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर यस पर क्लिक कर देना है और फिर कंटिन्यू करना है। उसके बाद ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा और इसमें बहुत टाइम लग सकता है, लाइक थर्टी मिनट या फिर वन आवर तक लग सकता है, डिपेंड करता है आपके इंटरनेट के ऊपर। तो अब आपको ऐसा ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पर जितने भी है सब में क्लिक कर देना है और उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। और अब यहाँ पर हम जो डिफ़ॉल्ट में है उसको ही क्लिक करके और कंटिन्यू कर देते हैं। और अब इसके बाद हमको सिंपली इस पर यस क्लिक करना है, उसके बाद कंटिन्यू करना है। उसके बाद हम इसको इस पर क्लिक करेंगे सेकंड नंबर पर, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। सो गाइज इंस्टॉलेशन फिनिश हो चुका है। ये ऑफलाइन इंस्टॉलेशन है तो इसमें कोई दिक्कत आएगी नहीं आपको। So guys installation process complete हो चुका है और हमारा Kali Linux हमारे VirtualBox में इंस्टॉल हो चुका है। तो इसको हम डायरेक्टली कंटिन्यू कर देते हैं और अब ये फिनिश होने के बाद खुद ओपन हो जाएगा। इस पर हम क्लिक करते हैं, इंटर।
सो गाइस, इसको ओपन करने के लिए हम सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे नीट रूट्स पर। उसके बाद हम अपना पासवर्ड डाल देंगे, उसके बाद इंटर कर देंगे। सो गाइस, हमारा Kali Linux आ चुका है। अब इसको हम फुल व्यू में कर देते हैं, तो इसके लिए हम फुल स्क्रीन पर क्लिक कर देते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जहाँ पर हमने Kali Linux को इंस्टॉल करना सीखा अपने VirtualBox में। अब अगले सेशन में हम Kali Linux के साथ फैमिलियर होना सीखेंगे और इसके बेसिक कमांड्स भी जानेंगे। Till then stay safe, stay secure, thank you.